गूंज, प्रतिध्वनि, प्रतिशब्द या गूंजना, इन सभी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, आज के इस वीडियो में जान लेते हैं। गूंज, प्रतिध्वनि, प्रतिशब्द या गूंजना, इन सभी को इंग्लिश में इको कहते हैं। इसकी स्पेलिंग ई सी एच ओ होता है। इसको हम एग्जाम्पल के द्वारा और भी अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे यदि हमें यह कहना हो, एक बंदूक की आवाज़ पूरे घाटी में गूंज उठी, इसको इस प्रकार कहेंगे, the sound of a gunshot echoed across the canyon. The sound of a gunshot echoed across the canyon.